C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की गणित की पाठ्य पुस्तक गणित का जादू दो। प्रस्तुत है इस पुस्तक का अध्याय पाँच। इसका शीर्षक है पैटर्न, पृष्ठ तीस से पृष्ठ अड़तीस तक। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय पाँच। शीर्षक पैटर्न, पृष्ठ तीस। बिन्नी और गिन्नी घर जा रही थीं। रास्ते में उन्होंने कुछ लोगों को फुटपाथ बनाते देखा। इस काम में जिन टाइलों का इस्तेमाल किया जा रहा था, वे अलग-अलग रंगों और डिजाइनों की थीं। उन्होंने कुछ ऐसा देखा। इस पृष्ठ पर ऊपर टाइलों का एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें एक विशेष प्रकार का पैटर्न बना हुआ है। इस चित्र के नीचे लिखा है, घर पहुंचकर उन्होंने अपनी मां की साड़ी रस्सी पर टंगी देखी। उसमें भी अलग-अलग रंगों से बना खूबसूरत डिजाइन था। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे रस्सी पर बिन्नी और गिन्नी अपनी मां की टंगी हुई साड़ी पर बने हुए खूबसूरत डिजाइन को ध्यानपूर्वक देख रही हैं। पृष्ठ इकतीस। शाम को वे पार्क में खेल रही थीं। उन्होंने चार दीवारी पर लोहे की जाली लगी देखी। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर लोहे की जाली का चित्र दिखाया गया है। इसके नीचे लिखा है, लोहे की उस जाली को देखकर बिन्नी ने कहा, हमारे घर की खिड़की पर यही जाली एक अलग पैटर्न बनाती है। इस पृष्ठ पर बीच में खिड़की पर लगी लोहे की जाली का एक चित्र दिखाया गया है। उसके नीचे लिखा है, हम इस तरह के अलग-अलग पैटर्न अपने चारों ओर टाइल, कपड़े, दरी आदि पर देखते हैं। भोलू चूहा बिन्नी की मां की शॉल का एक कोना खा गया है। कौन सा टुकड़ा उसी पैटर्न का है, चित्र देखकर इसे पहचानने में बिन्नी की मदद करो। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे बाईं ओर बिन्नी की मां की शॉल का कोना चित्र के माध्यम से दिखाया गया है और ठीक उसके सामने भोलू चूहा चित्र के माध्यम से दिखाया गया है।
उसके ठीक सामने दाईं ओर चार टुकड़े चित्र के माध्यम से दिखाए गए हैं। इनमें से कौन सा टुकड़ा भोलू ने खाया है, ये पता लगाएँ। पृष्ठ बत्तीस। माधव गेट पर से एक पैटर्न बनाना चाहता है। क्या तुम बता सकते हो कि इनमें से कौन सा पैटर्न इससे नहीं बनाया जा सकता? इस पृष्ठ पर ऊपर पाँच अलग-अलग पैटर्न चित्र के रूप में दिखाए गए हैं। खाली खानों को भरकर पैटर्न को पूरा करो। इस पृष्ठ पर नीचे एक चित्र के माध्यम से कुछ पैटर्न दिखाए गए हैं और उसी चित्र में कुछ खाली खाने छोड़े गए हैं। पैटर्न को ध्यान से देखें और खाली खानों को भरें। पृष्ठ तैंतीस। पत्तेदार पैटर्न। एक पत्ते से कई अलग-अलग पैटर्न बन सकते हैं। ये पाँच पत्तेदार पैटर्न देखो। इस पृष्ठ पर एक, दो, तीन, चार और पाँच पत्तेदार पैटर्न के चित्र दिखाए गए हैं। सबसे नीचे लिखा है, अब तुम भी तीरों से अपनी कॉपी में कुछ पैटर्न बनाओ। पृष्ठ चौंतीस। पैटर्नों को ध्यान से देखो और खाली खाने भरो। इस पृष्ठ पर पहले पैटर्न में गोल, चौकोर, लाल रंग का गोल और फिर चौकोर पैटर्न दिखाया गया है। उसके आगे चार खाली खाने छोड़े गए हैं। इन खाली खानों को भरें। दूसरे चित्र में तीरों का निशान दिखाया गया है। एक, दो, तीन, चार तीर के निशान दिखाए गए हैं। उसके आगे के खाने खाली छोड़े गए हैं। इन्हें भरें। तीसरे चित्र में पहले खाने में एक बिंदु, दूसरे खाने में दो बिंदु, तीसरे खाने में तीन बिंदु और फिर चौथे खाने में एक बिंदु दिखाया गया है। इसके आगे चार खाने खाली छोड़े गए हैं। इन्हें भरें।
चौथे चित्र में पहले खाने में ऊपर की ओर दो तीर जाते हुए दिखाए गए हैं, दूसरे खाने में नीचे की ओर दो तीर दिखाए गए हैं। इसी तरह से तीसरे खाने में ऊपर की तरफ़ जाते दो तीर और चौथे खाने में नीचे की ओर आते दो तीर दिखाए गए हैं। इसके आगे चार खाने खाली छोड़े गए हैं। इन खानों को भरें। पाँचवें चित्र में पहले खाने में नीचे की ओर झुका हुआ त्रिभुज, दूसरे खाने में दो बिंदु, तीसरे खाने में ऊपर की ओर उठा हुआ त्रिभुज और चौथे खाने में दो बिंदु दिखाए गए हैं। इसके आगे चार खाने खाली छोड़े गए हैं। इन खाली खानों को भरें। छठे चित्र में पहले खाने में पूरी तरह से रंगा हुआ एक चौकोर चित्र दिखाया गया है। दूसरे खाने में आधा रंगा हुआ चौकोर चित्र दिखाया गया है। तीसरे खाने में पूरी तरह से रंगा हुआ चौकोर चित्र और चौथे खाने में आधा रंगा हुआ चौकोर चित्र दिखाया गया है। इसके आगे चार खाने खाली छोड़े गए हैं। इन चारों खानों को भरें। सातवें चित्र में एक गोले का आधा ऊपरी हिस्सा पहले खाने में, दूसरे खाने में आधा नीचे का हिस्सा, तीसरे खाने में फिर गोले का आधा ऊपरी हिस्सा और चौथे खाने में गोले का आधा निचला हिस्सा दिखाया गया है। इसके आगे चार खाने खाली छोड़े गए हैं। इन चारों खाली खानों को भरें। इस पृष्ठ पर इन चित्रों के नीचे लिखा है, अब तुम भी अलग-अलग आकृतियों और रंगों के इस्तेमाल से अपने पैटर्न बनाओ और उन्हें अपने दोस्तों को दिखाओ। पृष्ठ 35 संख्याओं के पैटर्न। आओ, अब हम संख्याओं वाले कुछ पैटर्न देखें। हर पैटर्न में खाली जगह पर सही संख्या लिखो। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर दिखाए गए चित्र में एक तार पर कुछ झंडियाँ लटकी हुई दिखाई दे रही हैं। पहली झंडी में लिखा गया है एक, दूसरी में तीन, तीसरी में पाँच और चौथी झंडी में लिखा है सात। पांचवीं झंडी में खाली स्थान छोड़ा गया है। इस खाली स्थान को भरें। इस पृष्ठ पर नीचे दिखाए गए दूसरे चित्र में एक पैटर्न के माध्यम से कुछ संख्याएँ लिखी हैं। पहली संख्या है 20, दूसरी 30, तीसरी 40, फिर 50, फिर 60, सत्तर और उसके आगे खाली स्थान छोड़ा गया है। इस खाली स्थान को भरें। इस पृष्ठ पर नीचे दिखाए गए तीसरे चित्र में पानी के अंदर दिखाए गए फलों में कुछ संख्याएँ लिखी हैं। पहले फल में लिखा है चौबीस, दूसरे में सत्ताईस, तीसरे में तीस, चौथे में तैंतीस, पांचवें में छत्तीस और छठे फल पे कुछ नहीं लिखा है। कृपया इस पे पैटर्न के अनुसार संख्या लिखें। इसी तरह इस पृष्ठ पर सबसे नीचे एक पैटर्न के माध्यम से अलग-अलग संख्याएँ दी गई हैं। पहले पैटर्न में लिखा है पाँच, दूसरे में दस, तीसरे में पंद्रह, चौथे में बीस, पांचवें में पच्चीस, तीसरे में तीस, छठे को खाली छोड़ा गया है। सातवें में लिखा है चालीस, आठवें पैटर्न को खाली छोड़ा गया है, नौवें पैटर्न में लिखा है पचास और दसवें पैटर्न को खाली छोड़ा गया है। कृपया इन खाली छोड़े गए पैटर्न को भरें। शिक्षकों के लिए निर्देश। सबसे नीचे लिखा है, पैटर्न पहचानने के लिए बच्चों को प्रेरित कीजिए, संख्याओं से बन सकने वाले कुछ और अलग-अलग पैटर्नों पर चर्चा कीजिए। पृष्ठ 36। टीटू मेंढक दो संख्याओं पर से कूदता है और तीसरे पर पहुँचता है। अब टीटू कहाँ जाएगा? इसी तरह जिन संख्याओं पर टीटू कूदेगा उन पर गोला बनाओ। इस पृष्ठ पर ऊपर संख्याएँ एक चित्र के माध्यम से दर्शाई गई हैं और उनके ऊपर से कूदते हुए टीटू मेंढक का चित्र दिखाया गया है। इसी तरह इस चित्र के नीचे लिखा है, टीटू कूदते हुए हर कूद में दसवें पत्थर पर पहुँच जाता है। पत्थरों पर संख्या लिखो। यहाँ चित्र में सात पत्थर दिखाए गए हैं, जिसमें दूसरे पत्थर पर 28 और तीसरे पत्थर पर 38 संख्या लिखी है, जिन पर से टीटू को कूदते हुए दिखाया गया है। पृष्ठ सैंतीस। ध्यान से देखो और आगे के खानों को भरो।
सबसे पहले कॉलम में पहले खाने में लिखा है ए ए, दूसरे में बी बी, तीसरे में सी सी। इसके आगे खाली खाने छोड़े गए हैं, कृपया इन्हें भरें। दूसरे कॉलम में लिखा है A B, C D, E F, इसके आगे खाली खाने छोड़े गए हैं, इन्हें भरें। तीसरे कॉलम में पहले खाने में लिखा है डे, दूसरे में नाइट, तीसरे में डे और इसके आगे खाने खाली छोड़े गए हैं। चौथे कॉलम में लिखा है एक, दो, एक, दो, इसके आगे के खाने खाली छोड़े गए हैं। पांचवें कॉलम में पहले खाने में लिखा है सत्तासी, दूसरे में अट्ठासी, तीसरे में नवासी। इसके आगे के खाने खाली छोड़े गए हैं, उन्हें भरें। छठे कॉलम में पहले खाने में लिखा है बीस, दूसरे में तीस, तीसरे में चालीस। इसके आगे के खाने खाली छोड़े गए हैं, उन्हें भरें। सातवें कॉलम के पहले खाने में लिखा है उन्नीस, दूसरे में उनतीस, तीसरे में उनतालीस। इसके आगे खाने खाली छोड़े गए हैं, उन्हें भरें। आठवें कॉलम के पहले खाने में लिखा है दो, दूसरे में पांच, तीसरे में आठ। इसके आगे के खाने खाली छोड़े गए हैं, उन्हें भरें। नौवें कॉलम के पहले खाने में लिखा है पंद्रह, दूसरे में बीस, तीसरे में पच्चीस। इसके आगे के खाने खाली छोड़े गए हैं, उन्हें भरें। दसवें कॉलम के पहले खाने में लिखा है अट्ठारह, दूसरे में इक्कीस, तीसरे में चौबीस। इसके आगे के खाने खाली छोड़े गए हैं, उन्हें भरें। ग्यारहवें कॉलम के पहले खाने में लिखा है बावन, दूसरे में चौवन, तीसरे में छप्पन। इसके आगे के खाने खाली छोड़े गए हैं, उन्हें भरें। तेरहवें कॉलम के पहले खाने में लिखा है पांच पी, दूसरे में छह क्यू, तीसरे में सात आर. इसके आगे के खाने खाली छोड़े गए हैं, उन्हें भरें। तेरहवें कॉलम के पहले खाने में लिखा है पिचासी, दूसरे में पचहत्तर, तीसरे में पैंसठ। इसके आगे के खाने खाली छोड़े गए हैं, उन्हें भरें। चौदहवें कॉलम के पहले खाने में लिखा है पचपन, दूसरे में पचास, तीसरे में पैंतालीस। इसके आगे के खाने खाली छोड़े गए हैं, कृपया उन्हें भरें।
पंद्रहवें कॉलम के पहले खाने में लिखा है बीस, दूसरे में उन्नीस, तीसरे में अट्ठारह। इसके आगे के खाने खाली छोड़े गए हैं, उन्हें भरें। सोलहवें कॉलम के पहले खाने में लिखा है चालीस, दूसरे में अड़तीस, तीसरे में छत्तीस। इसके आगे के खाने खाली छोड़े गए हैं, कृपया उन्हें भरें। शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चों को इसी तरह से अपने पैटर्न बनाने के लिए प्रोत्साहित करें। पृष्ठ अड़तीस। केतु ने पत्ते इकट्ठा कर कुछ पैटर्न बनाए हैं। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर पत्तों से बनाए गए दो पैटर्न का चित्र दिखाया गया है। बीच में लिखा है, अब तुम भी कुछ पत्ते चुनो और उन्हें अलग-अलग पैटर्नों में लगाओ। साथ ही माचिस की तीलियों से कुछ पैटर्न बनाओ। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे गुलाबी रंग के बक्से में रिक्त स्थान छोड़ा गया है। इसके नीचे लिखा है, शिक्षकों के लिए निर्देश। शिक्षक बच्चों को गतिविधि के बाद अपनी कक्षा को साफ करने के लिए प्रेरित करें। इसी के साथ पंद्रह अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय पाँच यहाँ समाप्त हुआ।
वाचक बाबला कोचर। तकनीकी समन्वय बटी लैंगलिंगडो। निर्माण सहयोग रुचि शर्मा। निर्देशन व निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.